हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMARTSTUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर सिक्स करेंगे, जो कि class6 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट 28 जुलाई 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट उप विषय महासागर। जैसा कि आपने पिछली वर्कशीट में महाद्वीपों के बारे में जाना था कि पृथ्वी के बड़े भूभाग को जिसकी सीमाएं स्पष्ट पहचानी जा सके उसे महाद्वीप कहते हैं। हमने पिछली वर्कशीट में सीखा था कि महाद्वीप किसे कहते हैं। पृथ्वी का बड़ा भूभाग, स्थलीय भाग जहाँ पे क्या हो, जमीन हो, ऐसा भूभाग जिसकी सीमाएं जो है स्पष्ट रूप से पहचानी जा सके उसे हम महाद्वीप कहते हैं। आज हम महासागरों के बारे में जानेंगे। इन महाद्वीपों को चारों ओर से घिरे रहते हैं। महासागर क्या है, देखो जो भी स्थलीय भाग है ना वो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, इसे हम क्या कहेंगे, महासागर कहते हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का 97% भाग अ-, से अधिक महासागरों में पाया जाता है। तो पृथ्वी पर बहुत पानी है, उसका 97% जो भाग है वो कहाँ पाया जाता है, महासागरों में पाया जाता है। महाद्वीपों की तरह महासागरों की सीमाएं स्पष्ट नहीं होती है। अब जैसे कि क्या था, महा-, महाद्वीप तो कैसे थे, इस तरह से शेप बना दी तो ये महाद्वीप आ गया, इसकी सीमाएं स्पष्ट थी, लेकिन महासागरों की जो सीमाएं हैं वो स्पष्ट नहीं होती है। बड़े से छोटे आकार में क्रमशः पांच प्रमुख महासागर। तो कितने महासागर हैं, पांच प्रमुख महासागर हैं। सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर, उसके बाद है अटलांटिक महासागर, फिर है हिंद महासागर, फिर दक्षिणी महासागर और आर्कटिक महासागर। तो आइए इनकी स्थिति को हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे, ये देखो यहाँ पर देखते हैं, ध्यान से पिक्चर को देखेंगे। सबसे पहले महासागर देखो, एक ये रहा महासागर, यह है प्रशांत महासागर, उसके बाद अटलांटिक महासागर, फिर है हिंद महासागर, फिर है दक्षिणी महासागर। ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे दक्षिणी महासागर आ जाएगा। और उसके बाद में आर्कटिक महासागर, ये कौन सा महासागर हो जाएगा, आर्कटिक महासागर हो जाएगा। देखो ध्यान से हम इस पिक्चर को देखते हैं, देखो यहाँ, देखो अब तुम्हें दिखाई देगा, देखो ध्यान से देखो, ये वाला क्या है, सबसे बड़ा महासागर है, ये क्या है, प्रशांत महासागर। ये देखो उसके बाद क्या है, अटलांटिक महासागर, ये सारा क्या हो जाएगा, देखो एस शेप में है ना, ये सारा क्या हो जाएगा, अटलांटिक महासागर। उसके बाद ये सारा जो है हिंद महासागर, ठीक है। उसके बाद दक्षिणी महासागर, ये क्या हो जाएगा, दक्षिणी महासागर। और ये वाला जो ऊपर वाला है ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आर्कटिक महासागर। अब ये वाला कौन सा महासागर है, सोचो जरा, ये कौन सा है, प्रशांत महासागर। मतलब कि अर्थ को यहाँ पे क्या किया गया, इस ग्लोब को फैला दिया गया है। एक्चुअल में ग्लोब है ना, तो ये वाला एरिया और ये वाला एरिया एक दूसरे के पास में है, तो ये भी कौन सा महासागर हुआ, प्रशांत महासागर। इसलिए सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, प्रशांत महासागर। और हमने पिछली वर्कशीट में महाद्वीप देखे थे, एशिया महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, दक्षिणी महा दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। और क्या है, ठीक है, ये हमने क्या देखे थे, महाद्वीप देखे थे। ध्यान से इन चीज़ों को आपको समझना है। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो देखो कहा क्या क्वेश्चन आंसर, बहुत ही आसान क्वेश्चन आंसर है। पृथ्वी पर कुल डैश महासागर है, तो पृथ्वी पर कुल पांच महासागर है। सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, प्रशांत महासागर। अभी हमने देखा था सबसे बड़ा कौन सा महासागर है, प्रशांत महासागर।
ठीक है, अब एक क्वेश्चन देखो इंटरेस्टिंग है, किस महासागर के नाम पर हमारे देश का नाम पड़ा? कौन से महासागर का? हिंद महासागर, हिंदुस्तान कहते थे ना हमारे देश को, तो हिंद महासागर का नाम जो है वो हमारे देश के नाम से पड़ा है, हिंद महासागर। ठीक है, देखो बहुत ही आसान और बहुत ही इजी वर्कशीट थी आज की। तीन क्वेश्चन है, आपको ये मैप अच्छे से समझना है और इन जो वर्कशीट में महासागरों के नाम है, पांचों महासागर के नाम भी आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं। तो आज की वर्कशीट बहुत ही आसान थी, वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को ज़रूर चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.